Hi guys, welcome to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ फैब्रिक ट्रायंगल्स और Pearls का इस्तेमाल करके बहुत प्यारा सा ट्राउज़र का Design शेयर करूंगी। और इस Design को बनाना भी बहुत आसान है। इसे आप अपने कमीज़ के दामन, trouser या Sleeves के ऊपर बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस Design को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो इंच का एक स्क्वायर पीस लिया है Trouser के ही फैब्रिक में से, और इस तरीके से मैंने इसको फोल्ड करके एक ट्रायंगल की शेप दे दी है। अब इसके किनारे पर मैंने सिलाई लगा ली और अब फिर से इसको मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया है इस तरह से, और अब यहाँ पर मैंने फिर से एक सिलाई लगा ली। बिल्कुल इसी तरह से आपको काफ़ी सारे ट्रायंगल्स बनाकर रख लेने हैं। ये देखिए, अब हमें Trouser के ही कपड़े में से 2.5 इंच चौड़ी एक पट्टी लेनी है और इसके पीछे फ्यूज़ पेपर चिपका लेना है। अब इसे बिल्कुल सेंटर में से फोल्ड करके एक सेंटर में क्रीज बना लेनी है। अब इन फैब्रिक ट्रायंगल्स को हम इस तरीके से किनारे पर रखेंगे। ये देखिए, बिल्कुल एक दूसरे के साथ साथ हमें इन ट्रायंगल्स को रखना है और सिलाई लगानी है। और अगर आपको अपने Design में थोड़ा कलर ऐड करना है तो आप ये वाले ट्रायंगल्स डिफरेंट कलर के बना के भी लगा सकते हैं, तो भी Design काफ़ी सुंदर बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए, मैंने इस तरीके से ये ट्रायंगल एक तरफ लगा लिए हैं और अब इसके बिल्कुल सामने हमें बाकी के ट्रायंगल्स को भी अटैच करना है। तो इस तरह से सामने ट्रायंगल्स को अटैच करते हुए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि दोनों ट्रायंगल्स की नोक एक दूसरे के साथ टच करें। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इन ट्रायंगल्स को अच्छे से यहाँ पर स्टिच कर लिया है इस तरह। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें सभी ट्रायंगल्स को स्टिच करना है और एक पट्टी बनाकर तैयार कर लेनी है। अब इन दोनों ट्रायंगल्स के बिल्कुल बीच में हमें एक मोती अटैच करना है। इस तरह से मोती अटैच करने पर Design तो सुंदर लगेगा ही, साथ ही इन ट्रायंगल्स के कोने भी उठे उठे नहीं रहेंगे। तो इसके ऊपर अटैच करने के लिए मैं थोड़े बड़े साइज़ का मोती ले रही हूँ। आप चाहे तो छोटे साइज़ का मोती भी लगा सकते हैं इसके बीच में, लेकिन मुझे लगता है कि इस तरह के Design में बड़े साइज़ का मोती थोड़ा ज़्यादा ग्रेसफुल लगता है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें सभी ट्रायंगल्स के बीचों बीच ये मोती अटैच कर लेने हैं। ये देखिए, तो इस तरह मैंने सभी ट्रायंगल्स के बीचों बीच ये मोती अटैच कर लिए हैं और इस पट्टी को मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। तो मोती लगने के बाद ये पट्टी कुछ ऐसी दिख रही है। और अब मैंने Trouser के ही कपड़े में से चार इंच चौड़ी एक और पट्टी काटी है और इस तरीके से इस मोतियों वाली पट्टी को इसके ऊपर मैंने रखा है और इसके किनारे पर सिलाई लगा दी है। अब हमें इस प्लेन फैब्रिक की पट्टी को इस तरह से फोल्ड करना है इसके ऊपर और सिलाई लगानी है। ये देखिए, आप चाहे तो ये वाली पट्टी थोड़ी कम चौड़ी भी रख सकते हैं। अब इस तरह से इस पट्टी को अटैच करने के बाद इसके नीचे हमें लेस को भी अटैच करना है। तो मैंने यहाँ पर ग्रे कलर की ही ये लेस ली है और Organza फैब्रिक के ऊपर एम्ब्रॉयडरी वाली लेस है ये, और आप अपनी पसंद की कोई भी लेस लगा सकते हैं इसके ऊपर। और आप चाहे तो बिना लेस के भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं, काफ़ी सुंदर लगता है, क्योंकि हमने पहले ही इसके ऊपर Pearls और फैब्रिक ट्रायंगल्स तो लगा ही दिए हैं, तो ज़्यादा लेसेस लगाने की इसके ऊपर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इस पट्टी को हमें Trouser के ऊपर रख के इस तरीके से स्टिच करना है। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है और अब हम इसको सीधा करेंगे और इसके ऊपर भी हम एक टॉप स्टिच लगाएंगे। अब टॉप स्टिच लगाने के बाद हम इसके ऊपर एक लेस भी लगाएंगे। वाइट कलर की लेस मैं लगाऊंगी इसके ऊपर, क्योंकि मैंने वाइट कलर के ही मोती लगाए हैं इसके ऊपर। मुझे ये डिज़ाइन थोड़ा हैवी बनाना था, इसलिए मैं इसके ऊपर ज़्यादा लेसेस यूज़ कर रही हूँ। आप बिना लेसेस के भी इसे बना सकते हैं। और अगर आपके पास इस तरह की लेसेस नहीं है तो आप अपनी पसंद की कोई भी लेस लगा सकते हैं। इसकी किनारियों पर लगाने के लिए आपको इस तरह की कोई बारीक लेस ही यूज़ करनी है, बहुत ज़्यादा चौड़ी लेस आपको यहाँ पर नहीं लगानी है, तभी डिज़ाइन बनने के बाद अच्छा लगेगा। ये देखिए, अब बिल्कुल इसी तरह से इसके दूसरी तरफ भी हमें लेस लगा लेनी है और ये लेस लगाने के बाद हमारा ये डिज़ाइन भी बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, कुछ इस तरह का ये डिज़ाइन बनकर रेडी हुआ है और आप देख सकते हैं बनने के बाद ये डिज़ाइन कितना प्यारा लग रहा है। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि आपको मेरे सभी वीडियोज़ के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.